नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ टिफ्स इन हिंदी में स्वागत है दोस्तों आज हम जानेंगे सर्दियों में गले की खराश को दूर करें अलसी की चाई दोस्तों सर्दियों में सर्दी जुखाम खांसी, वाइरल, इन्फेक्शन और गले में खराश जैसी समस्या आम देखने को मिलती है इन छोटी मोटी समस्यां से निजात पाने के लिए लोग एंटिबायोटिक मेडिसीन का सेवन करते हैं लेकिन आप कुछ घरेली तरीके से भी इन समस्यां से चुटकारा पा सकते हैं आज मैं आपको एक ऐसी चाई के बारे बताऊंगी जिसका सेवन करने से आपको सर्दी जुखाम जैसी प्रोबलम से चुटकारा मिल सकता है सर्दी खासी के लिए उप्योगी है अलसी की चाई ऐसे तयार करें आलिवेदिक चाई एक टी स्पून अलसी पाउडर को एक कप पानी में तब तक धीमियाच पर पकाएं जब तक पानी आदा न रह जाएं पानी पकाने के बाद इसे थंडा करें और फिर इसमें सहद वेगुड मिलाई सुबह साम इसका सेवन करने से आपकी सर्दी खासी और जुखाम की समस्या दूर हो जाएगी दोस्तों ये चाई भी करेंगी सर्दी खासी दूर नमबर एक है ग्रीन टी दोस्तों, ग्रीन टी में थियानी नामक एमीनो एसिड पाया जाता है जो कि गले की मसल्स को रिलाक्स करके आराम पहुचाता है ग्रीन टी में पावरफूल एंटी आउक्सिडन्ट और पॉलिफेनल्स होता है जो फ्री रैडिकल को डेमेज होने से बचाता है इससे आप वाइरल इंफेक्शन से बचे रहते हैं नमबर दो है कैममाईल टी एंटी अक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण इस चाय का सेवन भी सर्दी खासी से रहाद दिलाता है साथ ही इससे इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है इससे आप वुखार वे वाइरल इंफेक्शन आदी से बचे रहेंगे नमबर तीन इलाइची की चाय दोस्तो केलसियम और पोटेसियम से भरपूर इलाइची की चाय सर्दी जुखाम की समस्या को ठीक करती है साथ ही यह गले को आराम भी पहुचाती है इसके अलावा यह आपके सरीर से कैफिन को नश्ट करती है जिससे पेट से जुड़ी सभी प्रोबलम दूर हो जाती है नमबर चार है अद्रक की चाय एंटी बैक्टिरियल गुण होने के कारण अद्रक की चाय सर्दियों में होने वाली प्रेसानियों से रक्षा करती है गले में इंफेक्शन हो या वाइरल बुखार इस चाय का एक कप आपकी सभी समस्याई दूर कर देगा दोस्तो सर्दी जुखाम खासी गले में इंफेक्शन आदी समस्याई होने पर आप इंचाय का सेवन करें इससे आपको काफी आराम मिलेगा दोस्तो मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज लाइक वे कमेंट करें और मेरी नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद